तो अगर आप स्टॉक मार्केट में अच्छा रुपया बनाना चाहते हैं तो पहला नंबर आपको पेनी स्टॉक से दूर रहना होगा, क्योंकि छोटे छोटे स्टॉक्स होता है और कम रुपये का होता है, सस्ता होता है, लेकिन ये आपका रुपया फंसा के रखेगा। तो क्वालिटी स्टॉक में अगर आप रुपया डालोगे तो आपका डेफिनेटली यहाँ पे मल्टीबैगर रिटर्न बन के आएगा।
और कुछ स्टॉक मार्केटिंग के बारे में सर जी आप बोलना चाहते हैं? अच्छा ठीक है सर जी, आप ऑप्शन ट्रेडिंग के बारे में क्या बोलना चाहते हैं?
एक ही बात बोलूँगा, ऑप्शन ट्रेडिंग के बारे में मत करो, लाइफ सही रहेगी।
सब बात खत्म है लैंडस्केप लैंडस्केप सब छोड़ो। ऑप्शन ट्रेडिंग में सर आपका कितना रुपया डूबा है? सच बताइए, एक लाख, दो लाख, तीन लाख?
साढ़े तीन लाख।
साढ़े तीन लाख आप डुबा के आपको कैसा फील हो रहा है?
बहुत ही बुरा फील हो रहा है।
और आप अपने मतलब फ्रेंड लोगों को, अपने चाहने वाले को क्या कहना चाहते हैं ऑप्शन ट्रेडिंग के बारे में? उनको करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए?
अभी तो बताया था नहीं करो ऑप्शन ट्रेडिंग, नहीं करना चाहिए, क्योंकि यहाँ नाइन्टी परसेंट पैसा खोने का यहाँ पे डर रहता।
क्यों? रीजन रीजन
टेन परसेंट में अगर आप आते हो तो करो, नहीं तो नाइन्टी परसेंट में अगर आते हो तो मत करो, क्योंकि
जिसका ऑप्शन ट्रेडिंग में पैसा डूब गया वो बंदा क्या करे? उसका
वो सिंपली इन्वेस्टिंग करे, स्विंग ट्रेडिंग करे, पोजिशन ट्रेडिंग करे।
अगर उसके पास पैसा ना बचा हो तब वो क्या करे?
तो सबसे पहले कोई अच्छा सा जॉब ढूंढे, उसके बाद पहले जॉब करे, रुपया सेव करे, उसके बाद करे।
तब तक।